आद गुणा यानी आ के बाद में अ या आ, ह्रस्व आ या दीर्घ आ, प्रथम पद के अंत में ई, उ, ऋ, लिर, ह्रस्व या दीर्घ तथा द्वितीय पद में, द्वितीय पद के प्रारंभ में आए तो दोनों के स्थान पर ई का ए, उ का ओ, ऋ का अर और लिर का अल हो जाता है। जैसे नर प्लस इंद्र। पहले पद के अंत में क्या है? ह्रस्व अ। दूसरे पद के शुरू में ह्रस्व ई, अ प्लस ई बराबर ए। बच्चों, अब कैसे बना नरेंद्र? र में से हमने यदि अ निकाल दिया, ह्रस्व अ, ई निकाल दिया द्वितीय पद के प्रारंभ में से, दोनों का बना ए। र में से अ निकालने पर र आधा रह गया, जिसमें से एक ही एक ही मात्रा चढ़ा करके उसे पूरा कर दिया गया। बन, क्या बन गया? नरेंद्र। वैसे ही ठीक वैसे नर प्लस ईस, ह्रस्व आ दीर्घ ई। पहले पद के अंत में ह्रस्व आ, दूसरे पद के शुरू में दीर्घ ई। क्या बना? नरेश। अब पूछोगे ये एक ही मात्रा इसके ऊपर कैसे चढ़ जाती है? देखो, जब यदि हम इसमें से र में से यदि अ निकाल देते हैं, र रह जाता है आधा। जब आधा रह जाएगा, ह्रस्व आ को आ से वह पूरा कर दिया जाएगा और एक ही मात्रा उस पर लगा दी जाएगी, अर्थात क्या बन गया? नरेश। दूसरा ठीक वैसे ही रमा प्लस इंद्र, दीर्घ आ ह्रस्व ई, दीर्घ आ ह्रस्व ई, क्या बना? ए। आ निकला, ई निकाली, बन क्या गया? रमेंद्र। ठीक, अब ई के बाद में ई का या ऊ का वीर प्लस उचित, यानी आ और ई मिलकर के ए, आ और उ मिलकर के ओ, तो ह्रस्व आ ह्रस्व उ, ह्रस्व आ ह्रस्व उ बराबर क्या हुआ? ओ, ह्रस्व ओ।
बन शब्द क्या बना? वीरोचित। वीर वीर का अ और उचित का उ, दोनों मिलकर के क्या बने? वीरोचित। आगे चलते हैं। सूर्य प्लस ऊर्जा, सूर्य। अ, दीर्घ उ, ह्रस्व आ, दीर्घ उ, सूर्योर्जा, यानी अ प्लस उ बराबर ओ। वैसे ही महा उत्सव सभी ने सुना होगा, पता नहीं कैसे बनता है, जो आज हम बता रहे हैं महा उत्सव। महा यानी बड़ा उत्सव, बड़ा उत्सव बनाया कैसे? आ और उ मिलकर के ओ, महोत्सव। कौन सी संधि हुई पूरी ये? गुण संधि। ठीक, आगे चलते हैं। महा ऊर्जा, दीर्घ आ, दीर्घ उ बराबर क्या हो गया? ओ। महा ऊर्जा, महोर्जा, महोर्जा। आ का और ऊ का मिलकर के क्या हुआ? ओ। आगे देव ऋषि, देव ऋषि आ और ऋ, आ और ऋ मिलकर के क्या बना? अर। देव ऋषि, व में से यदि आ निकाला, व रह गया आधा, आधे से हमने आ से पूरा किया ऋषि, यानी कि ऋ की जो ऊपर है अर है वो हमने ऊपर लगा दिया, क्योंकि आगे आने वाला शब्द ऋषि था। ठीक, आगे चलें। मम लकार, आ और लिर, आ और लिर मिलकर के क्या बनता है? अल। मम, म आ से, मम म से आ निकला, म आधा रह गया, आधा रहने पर उस अल से अ, अ को, अ से म को पूरा किया और ल आधा है उसे लकार, मम लकार, ल का आधा ल बन गया, मम लकार। ठीक, पूरा हुआ। हमारी संधि कौन सी पूरी हुई? गुण संधि। आगे तीसरी संधि स्वर संधि में तीसरी संधि है हमारी यण संधि। पहली दीर्घ संधि, दूसरी गुण संधि, तीसरी यण संधि। यण संधि का सूत्र है ई को यणचि, ई को यणचि, ई को, ई से, ई से मतलब उ आ नहीं है, ई उ ऋ लिर। इसमें कौन से शब्द आते हैं, कौन से वर्ण आते हैं? ई उ ऋ लिर, ये स्वर हैं। इनसे बदलाव कैसे होता है? कैसे ई का य यानी ई का य होता है, तो ई का य, उ का व, रिर रिर का र और लिर का ल। कैसे चेंज होती है? ई का या, उ का वा, रिर का रा, लिर का ला। नियम, यदि ई ई, उ उ, रिर और लिर के बाद कोई भी यदि असमान स्वर, देखो ध्यान देने वाली चीज़ है, असमान, समान स्वर नहीं आना चाहिए, असमान आना चाहिए और वो भी स्वर, तो वहाँ ई और ई, ह्रस्व या दीर्घ ई का या क्या होता है? या, ह्रस्व उ और दीर्घ उ का व, रिर का र और लिर का ल हो जाता है। समझ में आया? क्या ध्यान रखना है हमें? असमान स्वर किस किस के? ई, उ, रिर और लिर। ह्रस्व ई, उ, रिर, लिर के बाद में कोई भी असमान स्वर आता है तो ई का या, उ का वा, रिर का रा और लिर का ला हो जाता है। जैसे प्रति, प्रति एक, प्रति प्लस एक, प्रति छोटी यानी ह्रस्व ई और ए, ह्रस्व ई और ए, य। अब देखो ई यदि त में से ई निकाल दी तो हमारी रह गई आधी, आधी तो क्या कर दिया? आधा त। ई और ए का बना य, य कर दिया, ई और ए का य हो गया। य पर हमने मात्रा लगाई किसकी? ए, ए, ए की मात्रा लगा करके या पूरी की और का प्रत्येक, क्या बना? प्रति प्लस एक बराबर प्रत्येक, ई ए प्लस ए बराबर य। देखो दूसरा शब्द सु प्लस आगतम, क्या है? सु प्लस आगतम। सु में से हमने ऊ निकाला, ह्रस्व उ, और दूसरे पद का आ यानी दीर्घ सु आ, दोनों को मिलकर के क्या बना? व। अब हमने ऊ का हमारा व बना, स रह गया आधा, स्व आधा, आगतम, आगतम का यानी दूसरे पद के प्रारंभ के सब वर्ण का यानी आ का हमने उसमें मात्रा लगा दी, बना स्वागतम, पूरा शब्द पीछे का स्वागतम। कैसे मालूम हुआ? सु प्लस आगतम बराबर स्वागतम, उ प्लस आ बराबर व। ऐसे ही पितृ प्लस आदेश, पितृ, इसमें से ऋ निकाल दी, ऋ निकाल दी त आधा रह गया और त्र त आधा रह गया और आ से उसे पूरा कर दिया, त्र ऋ का रा, रा का उसमें हमने रा जोड़ दिया, पित्रा, आ का पूरा प्रयोग किया, आ की मात्रा लगा दी, ता को पूरा कर दिया, पित्रादेश।
अगला वर्ण ल प्लस अकार, ल ल प्लस अकार, ल प्लस अ दूसरे पद का प्रारंभ, दोनों को मिलाकर के क्या बना? ल। ल से आ पूरा कर दिया गया, शब्द बना हमारा लकार। ऐसे ही ल प्लस आकृति, ल ल में हमने ल का ला हुआ, ल पर आ की मात्रा, कृति, लाकृति। ठीक।